हेलो दोस्तों, आज हम एक शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं जो लगभग 45% तो टूट चुका है। 80 रुपए का उसका भाव है, इक्यासी रुपए का। और बात करें तो उसमें एक बाई बैक होने वाला है। बाई बैक होता क्या है, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उससे रिलेटेड भी बातें करेंगे। डेट वगैरह सब चीज़ मैं आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। और लगभग 30% के PREMIUM पे, यहाँ पर 15 लिख रहा है, इसे मत करिए, मैंने जस्ट एक पिक्चर ली है। 30% के PREMIUM पे वो बाई बैक होता हुआ नजर आएगा। आ, क्या हमें शेयर को खरीदना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर बात करते हुए नजर आएंगे। बट याद रखिएगा, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। ओके, और कौन सा शेयर है उससे रिलेटेड भी बातें करेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि I am smallcap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, और चीज़ों को जितना हो सके सीखने की कोशिश करें। जितना चीज़ों को सीखने की कोशिश करेंगे, आज नहीं तो कल, ये टाइम प्रोसेस वाली चीज़ है, ठीक है। आप एक साथ आते हो, पैसा लगा देते हो, ठीक है ना। कभी भी आपने पढ़ाई भी करी है, जॉब लेने के लिए भी आपने टाइम दिया है। Same as it is stock market में भी जब आओगे, ठीक है, अप्स एंड डाउन्स आएंगे, कभी फेल भी होगे, कभी पास भी होगे, और फिर उसके बाद over a period of time जब अपने आप को देखोगे, जब सुधार करोगे, तो आप देखोगे कि आप ऊपर की तरफ हो। I am smallcap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और इन वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए, आपको समझ में आएगा किस तरीके से लोग यहाँ पर पैसे कमा रहे हैं। दूसरी चीज, यहाँ पर आप चाहो तो हमारा कोर्स कर सकते हो, जहाँ पर मैं बारीकियां सिखाता हूँ, क्यों क्या कैसे के जवाब देता हूँ, शेयर क्यों भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, शेयर कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। जब ये क्यों क्या कैसे के जवाब आपको मिल जाएंगे ना, तो आपको समझ में आएगा कि हाँ, I am in a right path, okay, मुझे पता है कि मेरे को कौन सा शेयर यहाँ पर खरीदने हैं। So basics to advance technical research, fundamental सब चीज सिखाया जाता है। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, एक बार कोर्स को किया, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ यहाँ पर दिया जाएगा। और इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. और कोर्स को करने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है। और साथ में अगर किसी को काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है या छोटा है, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करो। बात करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली अगर हमारे बीच में बात बनेगी, जमेगी, हम यहाँ पर काम कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पर DWARIKESH SUGAR इंडस्ट्री की, जिस शेयर की मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पर बाई, बाई बैक होने वाला है, ठीक है, और किस प्राइस पे होने वाला है, तो हम उसी चीज से रिलेटेड बातें करेंगे। और साथ में मैं आपको इसका चार्ट भी बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि शेयर कितना प्यारा नजर आ रहा है, ठीक है, और कितना प्यारा नहीं नजर आ रहा है। तो सबसे पहले DWARIKESH SUGAR की हम बातें करेंगे। कंपनी करती क्या है, नाम में ही नजर आ रहा है शुगर। जब यहाँ पर आ गया शुगर, शुगर का मतलब क्या है, चीनी, चीनी से रिलेटेड काम करती है। जहाँ पर चीनी जुड़ी है मतलब शुगर केन जुड़ा है, शुगर केन जुड़ा है तो एथेनॉल भी होगा, ठीक है। और जहाँ पर एथेनॉल है, ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पर, अ, बेवरेजेस से रिलेटेड मीन्स, जो वाइन वगैरह बनती है, ओके, जिसे हम शराब कहते हैं, वो भी एक यहाँ पर इंक्लूड होती हुई नजर आ सकती है। तो यहाँ पर देखिए company is primary engage in the manufacturing sugar and allied product. तो यहाँ पर क्या है, कंपनी उसके एलाइड प्रोडक्ट भी बनाती हुई नजर आती है। And it has strong presence in field such as sugar, power and ethanol. यहाँ पर देखिए एथेनॉल इंडस्ट्री, अल्कोहल प्रोडक्शन है ना, तो बायो एनर्जी से रिलेटेड प्रोडक्ट, ये सब चीज बनाती हुई नजर आती है। कंपनी के बारे में और जानना है तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा इनके प्रोडक्ट से related, okay, as well as आपको समझ में आ जाएगा कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, मैनेजमेंट क्या है, किस तरीके का प्रेजेंस है, कहाँ पर है, क्या है, क्यों है, ये सारे आंसर मोस्टली यहाँ पर समझ में आ जाएंगे। हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हम ये ढूंढने निकलेंगे तो ये वीडियो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी और शायद आप उस टाइम देखें ना। कंपनी की बात करें मार्केट कैप, तो 1526 करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। मतलब क्या है, छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। जब स्मॉल कैप की बात करें तो याद रखिएगा हमारे चैनल का नाम स्मॉल कैप है और यहाँ पर हम बात करें छोटे शेयर की ही हमारी एक्सपर्टीज है, हम छोटे शेयर को ही चुन के अच्छे शेयरों को आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जब मैं स्मॉल कैप की बात करूँ तो चार्ट को थोड़ा सा देखेंगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि स्मॉल कैप शेयर जब भागते हैं तो अच्छा भागते हैं, पैसे बना के देते हैं और यहीं पर ही पैसे बनते हैं और जितने भी बड़े लोग हैं यहीं पर ही पैसे लगाते हैं स्मॉल कैप में। बट जब गिरता है तो उसी तरीके से गिरता भी है और जब भागता है उसी तरीके से दो रुपए वाला स्टॉक सत्तर रुपए का भी होता है और सत्तर रुपए वाला स्टॉक यहाँ पर बीस रुपए का भी होता हुआ नजर आता है और फिर बीस वाला एक सौ भी होता है और सौ वाला फिर अस्सी भी होता है। तो इस तरीके से चीजें चलती हुई नजर आती है, उस चीज को आपको क्या है समझना है। तो याद रखिएगा रिस्क इन्वॉल्व रहता है बहुत ज्यादा। पी की बात करें चौदह का पी है, इंडस्ट्री का पी बारह का है, तो आपने महंगा है या सस्ता है वो आप यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। काफी ज्ञानी लोग आपसे ये भी कहेंगे कि महंगा है, काफी ज्ञानी लोग आपसे ये भी कहेंगे कि सस्ता है, बट पी के बेस पे काम नहीं करते, उस चीज को मैं हमेशा बताता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, डिविडेंड भी कंपनी देती है, 110 का हाई लगाया है, फिफ्टी टू वीक हाई है और वैसे बात करूँ ऑल टाइम हाई की तो लगभग 140 के आसपास है। इंट्रिंसिक वैल्यू सत्तर रुपए की है, बुक वैल्यू बयालीस रुपए की है। बात करें यहाँ पर कंपनी के चार्ट की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी क्या डिविडेंड देती है, तो डिविडेंड देख सकते हैं कंपनी पिछले दो बार से तो लास्ट ईयर से हम देखें 2022 से दो दो रुपए का डिविडेंड दे रही है, उससे पहले एक रुपए, उससे पहले कुछ पैसों का। यहाँ पर बात करें स्प्लिट की तो 2017 में यहाँ पर स्प्लिट भी हुआ है और कंपनी ने यहाँ पर बाईबैक अनाउंस किया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ पाँच रुपए का टेंडर ऑफर के थ्रू इकतीस करोड़ रुपए तक यहाँ पर, जो कि हम यहाँ पर देखेंगे अभी, ठीक है ना, वो यहाँ पर अनाउंस करते हुए नजर आए हैं। कंपनी के बारे में थोड़ा फंडामेंटल जान लेते हैं, फिर हम बाईबैक पे जाएंगे सीधे। यहाँ पर देखिए कंपनी का यहाँ पर, अ, सेल्स की बात करें, सेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी लगातार घटती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर सेल्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे सेल्स गिरती हुई नजर आ रही है। कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखे वो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। ईयरली बेसिस पे मार्जिन थोड़ा सा अप है, बट स्टिल कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो यहाँ पर कम है, नेट प्रॉफिट है वो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है, जो कि पॉजिटिव बात नहीं है। इस चीज को भी हमें ध्यान में रखना है थोड़ा सा। तो इस तरीके के अपसाइड डाउन्स आते रहते हैं। प्लस में गवर्न ये शुगर के जितने भी स्टॉक्स हैं ना, इन पे गवर्नमेंट रेगुलेशंस करती हुई नजर आती है। तो क्या है, आ, कभी एथेनॉल पे प्रोडक्शन कम हो जाएगा, कभी चीनी पे, कभी ये, कभी वो। तो कहीं ना कहीं जब इस तरीके के पाबंदियां लगाई जाती है ना, तो पाबंदी में क्या आप काम कर पाते हो? मुझे, मैंने जितना भी मैं आज तक पढ़ा हूँ या फिर मैं बड़ा हुआ हूँ, तो पाबंदियों पे जब लगती है ना तो बच्चे कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं लैक करते हुए नजर आते हैं, कहीं ना कहीं अच्छा भी करते हुए नजर आते हैं। तो इसी तरीके से हम बात करें तो पाबंदियां जहाँ पर लगती है तो जब भाग रहा है तो भाग रहा है, जब गिर रहा है तो फिर उसके बाद गिरता हुआ नजर आता है। ईयरली परफॉर्मेंस की बात करें, ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पर नजर आती है और घाटे से कंपनी प्रॉफिट में चल रही है, that, that is a positive thing. Reserves की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं और बोरोइंग यहाँ पर बात करें, कंपनी की बोरोइंग घटती हुई नजर आ रही है। ये पॉजिटिव चीज यहाँ पर कंपनी की यहाँ पर दिखाई देती है, जो कि आप देख भी सकते हैं कि कहाँ पर कंपनी पचास पचास करोड़ के आसपास इंटरेस्ट दे रही थी, अभी उन्नीस करोड़ हो गया और कंपनी इसी तरीके से आगे बढ़ती भी है। ये पॉजिटिव फैक्टर है। वर्किंग प्रोग्रेस में अठारह करोड़ रुपए लगे थे। कैश की बात करें, लगभग तीन सौ चालीस करोड़ का कैश है। पॉजिटिव कैश फ्लोज दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स एज इट इज अपनी होल्डिंग लेके बैठे हुए हैं, ना बेचना चाहते हैं ना खरीद रहे हैं। एफ आईज की बात करें, एफ आईज ने थोड़ी हिस्सेदारी घटाई है, बट दोबारा जब चीजें अच्छी होंगी दोबारा आते हुए नजर आएंगे, मुझे पता है। डी आईज की बात करें, डी आईज यहाँ पर कंपनी के यहाँ पर है नहीं, ठीक है, डी आईज ना के बराबर है। और बात करें पब्लिक की, तो पब्लिक पे भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, पब्लिक के यहाँ पर आप देखेंगे तो पब्लिक के पास 53% के यहाँ पर शेयर है और 53 में भी आप यहाँ पर देखोगे तो अनिल गोयल एक बहुत बड़े इन्वेस्टर है, उनके पास 4.46% की होल्डिंग है। मतलब क्या है, इनका विजन बहुत बड़ा लंबा है, ठीक है ना, इसलिए इन्होंने यहाँ पर ये शेयर इतने लंबे टाइम तक रख भी रखी है। बात करें कंपनी की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले प्रमोटर्स ने 2022 में अच्छे खासी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ाई भी है, उसका शेयर भागा भी है और बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती ही रहती है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। बात करते हैं अब चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे और बाईबैक से रिलेटेड बातें करेंगे कि बाईबैक क्या ही क्या रहा है। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, और चीज़ों को यहाँ पर सीखने की कोशिश करें और इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हो और साथ में हमारे साथ काम कर सकते हो। बाईबैक की बात करेंगे, बाईबैक की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए, पहले तो बाईबैक की डेट देख लीजिए कि यहाँ पर 8 तारीख को जो मीटिंग हुई थी उन्होंने में यहाँ पर कंपनी ने यहाँ पर बताया है कि किस तरीके से ये डेट जुलाई 13 2023 को यहाँ पर इन्फॉर्म किया गया था। This inform that the board Dwarikesh sugar है ना, and its meeting held today, और आज दोबारा यहाँ पर इनकी मीटिंग होती हुई नजर आई है। एक डेट और आई, आ, आएगी जो कि यहाँ पर इनकी एक्स डेट होगी, वो अभी नहीं कुछ दिनों बाद आ जाएगी और पता चल जाएगा आपको अगर आपके पास शेयर होंगे, ठीक है, तो या फिर आप देखते रहिएगा तो आपको डेट पता चल जाएगी कि क्या हो रहा है। तो यहाँ पर हम बात करें आ, टेंडर ऑफर के थ्रू यहाँ पर ये हो रहा है। टेंडर ऑफर क्या होता है, ठीक है, दो तरीके के यहाँ पर निकालते हैं, एक तो मार्केट से, एक टेंडर ऑफर मींस कि यहाँ पर आपको दिए जाएंगे, आपके पास शेयर है, आपसे कहा जाएगा कि आप अगर अप्लाई करना चाहते हो बाई बैक में तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपके पास मान के चलिए 10 शेयर है तो 10 में से केवल एक शेयर ही जीत जाएगा। तो इस बेसिस पे याद रखिएगा, आपको 10 शेयर ही में से कुछ शेयरों में से कुछ शेयर ही जाएंगे, पूरे शेयर नहीं जाएंगे। आप सोचोगे कि इक्यासी पर ले लेता हूँ, 105 पर तो यहाँ पर कंपनी यहाँ पर खरीद ही रही है तो मैं सारे के सारे शेयर यहाँ पर इस तरीके से बेच के 30% का प्रॉफिट ले लूंगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। इसलिए बाईबैक को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि हाँ, यहाँ पर देखिए 1.593% शेयर, लगभग 30 लाख शेयर यहाँ पर बाईबैक करेगी कंपनी, ठीक है। 105 रुपए के भाव, भाव पे यहाँ पर बाईबैक करेगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली क्या करना है, अगर बाईबैक आप देना चाहते हो तो दे दीजिए, ठीक है, अच्छा अपॉर्चुनिटी है, बट पूरे शेयर नहीं जाएंगे। 100 शेयर है तो मुश्किल से यहाँ पर एक दो शेयर आएगा, उसका एक मैसेज आ जाता है आपके मेल पे, अगर आपके पास शेयर होंगे उस बेसिस पे आप यहाँ पर दे सकते हो। और लगभग इक्यासी रुपये पे भाव चल रहा है और 105 रुपये पे ये लेंगे तो 30% का PREMIUM मिल गया, मतलब 30% का आपको उस, उस उन शेयरों पे यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। डेट आपको आ जाएगी, जब डेट आ जाएगी तो मैं भी कोशिश करूंगा आपको बताने की, अदरवाइज आप रिफ्रेश करके यहाँ पर देखते रहना तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आ जाएगी कब यहाँ पर ये होने वाला है, तो एक आइडिया आपको लगता हुआ नजर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हैज फिक्स वेडनेसडे ट्वेंटी मार्च 2024, तो 20 तारीख को ही यहाँ पर बाई बैक हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या हो रहा है, 20 तारीख को यहाँ पर बाई बैक हो रहा है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। आ, एक मिनट दीजिए मुझे, आ, ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट भी यहाँ पर आ, आ ही चुकी है, तो यहाँ पर ये देख लीजिए कि वेडनेसडे ट्वेंटी मार्च को यहाँ पर फिक्स कर दिया है, ठीक है ना। रिकॉर्ड डेट है, फिर यहाँ पर एक्स डेट वगैरह होगी, उससे पहले आपके पास शेयर होंगे तो आपके बाईबैक में यहाँ पर निकल जाएंगे। तो अब बात करते हैं, आ, मैंने आपको बता दिया है कि सारे शेयर नहीं जाएंगे, कुछ शेयर ही यहाँ पर जाएंगे। तो सबसे पहले देखिए शेयर यहाँ पर लगभग 45% टूट चुका है और 45% टूटने के बाद चीजें अट्रैक्टिव होना शुरू हो जाती है। और यहाँ पर मैं एक चीज और दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए इसी रेंज से 2017 का ब्रेकआउट भी हुआ था, यहाँ पर चीजें आ गई है। मुझे लग रहा है कि कुछ दिनों तक ये शेयर यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा और अगर हो सका तो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ सकता है 73 तक, ठीक है। बट बाईबैक की भी न्यूज आई है, तो बाईबैक की न्यूज आई है तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव भी होता है। और अगर कंपनी अच्छा करती है, और कब तक अच्छा करती है, तो मुझे लगता है कि कंपनी सितंबर के बाद से अच्छा करना शुरू करेगी। 6 महीने शायद परेशानी में रहेगी और जैसे ही कंपनी अच्छा शुरू करती है, बाईबैक की न्यूज प्लस में शेयर ऑलरेडी यहाँ पर 50% के आसपास करेक्ट हो चुका होगा तब तक, ठीक है। और ये जिस दिन निकलना शुरू करे उस दिन यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर बाई करते हुए आप अगर नजर आओगे तो मुझे लगता है कि आपको अच्छा खासे 30% नहीं, आपको अच्छे खासे 82% और जिस तरीके से ये चीज़ें निकली है, ठीक है ना, तो ऐसे निकलने पर और रीटेस्ट करने पर ये चीज़ें और अच्छी हो जाती है।
कभी क्लास में आओगे तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि क्या होता है, बट स्टिल मैं अभी आपको फिलहाल के लिए बता रहा हूँ कि अभी ना तो पॉजिटिविटी दिखाई देती है, मुझे थोड़ी सी नेगेटिविटी दिखाई देती है कि कंपनी ने यहाँ पर परफॉर्म करके नहीं दिखाया। ठीक है, कंपनी परफॉर्म करके दिखाती तो यहाँ पर समझ में आता। तो अभी सेलिंग प्रेशर बना हुआ है, डाउन साइड यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर का यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है, बट कोई परेशानी नहीं है, ठीक है ना, सपोर्ट लेती हुई नजर आ सकती है। ये थोड़ा सा यहाँ पर गिर सकता है या फिर यहाँ पर कंसोलिडेशन फेज में जा सकता है लंबे, ठीक है, तीन छः महीने के लिए, और फिर उसके बाद मेरे को लगता है जब चीज़ें निकलेगी तो एक अच्छा यहाँ पर अपसाइड दिखाती हुई नजर आएगी। तो बाईबैक की न्यूज़ तो पॉजिटिव है ही, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रमोटर्स बाई कर रहे हैं, सीधे के सीधे कंपनी बाई कर रही है, तो अच्छी चीज़ है, अच्छा शेयर है, करेक्ट भी हो चुका है, बट बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। कभी और अच्छा लगेगा जब यहाँ पर भागने को तैयार होगा तो आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा, मैं आपको दोबारा यहाँ पर इस शेयर से रिलेटेड बातें करता हुआ नजर आऊंगा और आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। चीज़ों को सीखे, सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, कोर्स करें, और thank you so much, God bless.